बॉलीवूड अभिनेता सुषान्त सिंग राजपूत ने आत्म हत्या कर ली है। उन्होंने बांदरा स्थित अपने घर में खुद को फासी लगाई। सुषान्त सिंग राजपूत बॉलीवूड के जाने माने अभिनेता थे। उनकी इस तरह अचानक मौत की खबर आने से काफी अच्छा चल रहा था अपने करियर में उन्हें MS धोनी जैसी हिट फिल्म दी थी फिल्मी दुनिया में कदम रखने से पहले सुशांत थियेटर और टीवी में काफी लोगप्रिय चहरा बन चुके थे उनको टीवी की दुनिया में पवित्र रिष्टा सीरियल के चलते का काफी लोगप्रिय त्यामिली थी शुशांत ने इंजिनियरिंग की पढ़ाई करने के बाद अपने सपनों को पूरा करने के लिए एक्टिंग की तरफ रुख किया था शुरुवात में उन्होंने बैक अप डांसर के तौर पर काम किया इसके बाद किस देश में है मेरा दि सीरियल में उन्हें एक्टिंग का पहला ब्रेक मिला और फिर पवित्र रिष्टा सीरियल ने सुशांत को घर घर का चाहिता बना दिया काम्याबी के कदम चड़ते हुए सुशांत ने डांस रियालिटी शो जरा नच के दिखा और जलक दिखलाजा में भी हिस्सा लिया इसके बाद सुशांत को फिल्मी दुनिया में एंट्री मिली जहां उन्हें काई पोचे फिल्म में एहम रोल मिला इसके बाद तो जैसी सुशांत के करियर का गराफ उपर ही चड़ता गया उन्होंने एक के बादे कई हिट फिल्में दी जिसमें शुद्ध देसी रोमांस, पीके, एम एस धोनी और केदारनाथ शामिल है करियर की लिहास से बेहत सफल रहे शुशांत की लव लाइफ हाला की ज्यादा काम्याब नहीं रही शुरुवात में वो पवित्र रिष्टा की अपनी को स्टार अंकिता लोखांडे के साथ रिलेशन्शिप में थे लेकिन बाद में दोनों के बीच ब्रेक अप की खबरें आई ऐसा माना गया कि शुशांत के फिल्मी दुनिया में सफल होने के बाद दोनों के बीच दूरियां बढ़ गई थी इस बीच आपको यह भी बता दें कि कुछ दिन पहले ही शुशांत की एक्स मैनेजर रह चुकी दिशा सलियन की भी एक इमारत से गिरने से मौत हो गई थी पहले बताया गया था कि उन्होंने आत्महत्या की है लेकिन बाद में खबर मिली कि दिशा नशे की हालत में थी अब शुशांत के यूँ अचानक आत्महत्या कर लेने के बाद बॉलिवूड जगत सहित पूरा देश हैरान है शुशांत हमारी यादों में हमेशा रहेंगे पीके के सरफराज और MS धोनी के माही के रूप में